स्वामी शद्धानन भारत के उन महान सन्यासियों के परंपरा में अग्रणी थे जिन्होंने अपना जीवन स्वाधिन्ता, शिक्षा और वेदिक धर्म के स्थापना के लिए समर्पित किया स्वामी शद्धादन जी का जन्म 22 फरवरी 1856 को जालंधर के तलवान नामक गाउं में हुआ था, उनके पिता का नाम नानक चंद था, वे इस्ट इंडिया कमपनी में पुलिस आफिसर के पद पर कारे रत थे उनके बचपन का नाम मुंशे राम था, उनकी पढ़ाई लिखाई ठेक ढंक से नहीं हुई थी, एक बार मुंशे राम जी अपने पिता के साथ स्वामी दयानन सरुसती जी के प्रवचन सुनने के लिए गए, मुंशे राम जी को ईश्वर में द्रल आस्था नहीं थी, लेक अनन्य भक्त बन गए, उनका विवा श्रीमती शिवा देवी के साथ हुआ, जब स्वामी मुंशे राम जी की आयू 35 वर्ष की थी, तब उनकी पतनी शिवा देवी का स्वर्गवास हो गया, जिस समय मुंशे राम जी की पतनी का स्वर्गवास हुआ, उस समय उनके दो पुत सन 1917 में उन्होंने सन्यास धारन किया और उसके बाद उनका नाम स्वामी शद्धानन हो गया। जब महत्मा गांधी भारत आये और उन्होंने गुरुकुल कांगडी विश्विध्याले का दोरा किया तब स्वामी शद्धानन जी ने सबसे पहले गांधी जी को महत्मा की उपाधी से विभूशित किया। जलिया वाला बाग हत्या कांड के बाद जब कांग्रेस का 43 अधिवेशन अमरसर में हुआ तब स्वामी शद्धानन जी ने उस अधिवेशन की अध्यक्षता की और वहां से उन्होंने हिंदी भाषा में अपना अध्यक्षी उद्बोदन दिया। बाद में जब स्वामी शद्धानन जी को लगा कि कांग्रेस मुस्लिम तुष्टी करण की नीती पर चल रही है तब उन्होंने शुद्धी करण अभियान चलाया। जिसका नाम अब्दुल रशीत था उसने स्वामी शद्धानन जी के घर जाकर धर्म चर्चा के बहाने से उनकी गोली मारकर हत्या कर दी। आज हम ऐसे महान सन्यासी स्वामी शद्धानन द्वारा गुरुकुल कांग्री विश्विद्याले के विद्यार्थियों को सन 1914 में दिये गए दिक्षांत भाषन की चर्चा करेंगे। स्वामी शद्धानन कहते हैं पुत्रों आज मैं तुम्हें उन बंधनों से मुक्त करता हूँ जिनके अनुसार गुरुकुल में चलना तुम्हारे लिए आवशक था पर यह ना समझना कि अब तुम्हारे लिए कोई बंधन नहीं है प्राचीन काल से हमारे रिशियों ने इसी का तुम पर दबाव नहीं है इसलिए ये बंधन और भी कड़े हैं इन बातों को यहां समझना जरूरी है जब विद्यार्थी विद्याले में प्रवेश पाता है तब उसे विद्याले के उन सारे नियमों को मानना पड़ता है जो विद्याले परिवार ने उस पर आना सारी कक्षाओं में बेठना सारी कक्षाओं में ध्यान पूर्वक अध्यन करना ये बंधन जो है अनुशासन बनाने में कारगर होते हैं लेकिन बारवी कक्षा के बाद जब विद्यार्थी महा विद्याले में प्रवेश करता है तब उस पर ये बंधन इतने कड़े न के नियमों को विद्यार्थी जीवन में जो उसने अनुशासन पालन किया है उसको वहां कॉले जीवन में भी अपनाता चलेगा इसलिए स्वामी शद्धानन जी ने विद्यार्थियों से कहा है कि ये बंधन ढीले अवश्य हैं लेकिन यहां अनुशासन में बांधे रखने के मैं जिन बातों की चर्चा यहां करने जा रहा हूं या स्वामी शद्धनन जी ने जो बाते कहीं हैं वे उपनिशद वाक्यों में वरणित हैं जिने आज से हजारों वर्ष पहले इस पवित्र भूमी में प्रतेक आचारे अपने इसनात्कों को विद्या समापती के समय सुनाय करता था अब यहां उपनिशद वेगरंत हैं जो वेदों के बाद लिखे गए हैं जिसमें गुरू अपने शीश्यों को पास में बैठा कर तत्व चर्चा किया करते थे उपनिशदों की कुल संख्या ऐसे 111 है लेकिन उनमें 11 उपनिशद मुख्य माने गए हैं उनमें भी इशावासे उपनिशद को श्रेष्ठ माना गया है इसमें केवल 18 मंत्र हैं लेकिन महत्मा गांदी ने एक स्थान पर लिखा है कि यदि भारती साहित्य पूरा किसी कारण से समाप्त भी हो जाए और यदि यह 18 मंत्र बचे रहे जाते हैं तो फिर भी भारती साहित्य पुनर द्यार्थियों को सुना रहे हैं वे कहते हैं उन्हीं पुराने आचारें का प्रतिनिदी होकर मैं तुम्हें यह वाक्य सुनाता हूं पुत्रों परमात्मा सत्य सुरूप है उसका प्यारा बनने के लिए अपने जीवन को सत्य सुरूप बनाओ तुम्हारे मन में तुम्हार क्रिया में सत्य हो वास्तों में स्वामी शद्धानन जी कहना चाहते हैं कि साक्षर्ता का सही आशे ही यह है कि जीवन सत्य सुरूप बने वास्तों में हमारी विद्या के लिए कहा गया है सा विद्यया विमुक्त है विद्या एसी हो जो हमें जीवन के बंधनों से मुक्त करने वाली हो और यह सत्यमय जीवन विताने से सत्य को जीवन में धारन करने से पूरी हो सकती है स्वामी शद्धानन जी आगे कहते हैं धर्म मर्यादा का उलंगन मत करो अब यह धर्म मर्यादा का उलंगन मत करो की बात ऐसी है कि यदि विद्यार्थी जीवन में कोई विद्यार्थी विद्याध्यन छोड़ करके अन्य कामों में व्यस्त होता है तो वास्तों में वहाँ उसका उलंगन माना जाएगा कोई अध्यापक अपने अध्यापकी कर्म को छोड़ कर अन्य कामों को करने लगता है तो यह उसका उलंगन माना जाएगा जब जो व्यक्ति जिस काम को करता है वही उसका धर्म हो जाता है इस मर्यादा का साक्षी अंतह करन ही है बाहर से कोई धर्म बतलाने वाला नहीं है हमारे मन के द्वारा या हमारे मन से कोई भी बात छिपी हुई नहीं रहती हम अपने आप से कुछ भी छिपा नहीं सकते उसके सामने सारी बातें खुली हुई है और वे आगे कहते हैं जो रधे परमात्मा का आसन है वही तुमें धर्म बतला देगा अब ये परमात्मा का आसन अपना रधे है, आज हमारे रधे में काम है, क्रोध है, मोह है, मद है, लोब है, मत्सर है, इरशिया है, देश है, अब इतने सारे दोशों के होते हुए वह परमात्मा अपने आसन को ढूंडता रहता है इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने अंत्यकरण के माध्यम से अपने रधे को पूरी तरह शुद्ध कर लें, जिससे कि हमें जीवन में सत्य का दर्शन हो और आगे वे कहते हैं, अपने आत्मा की वानी को सुनो और उसके अनुसार चलो यह बहुत महतपून बात है, अपनी आत्मा की वानी को सुनना इसके लिए त्याग और तपस्या की जरूरत होती है जब भी कठिन परिस्तितियों से सामना होता है, जब हम संकटों में घिरे रहते हैं और निर्णय लेने के स्थिति आती है, तब हमें अपनी आत्मा की वानी को सुनने की चेश्टा करनी चाहिए जिससे हम ठीक निर्णय लेने में समर्थ हो सके आगे शद्धनन जी कहते हैं, स्वाध्या से कभी मुख न मोडो अब यह स्वाध्या शब्द अपने आप में पारिभाशिक है स्वाध्या का अर्थ है अपना अध्ययन साथ में आंतरिक विकास के लिए जो जरूरी ग्रंथ हैं जो हजारों वर्षों से मनिश्य जाती को मारदर्शन प्रदान करते चले आ रहे हैं उनका अध्यन करने से हमें भीतरी शक्ति मिलती है जब भी हम निराशा के सागर में गोते लगाने लगते हैं तब हम इन ग्रंथों की ओर देखते हैं और फिर से हमें आशा का संचार होता है स्वामी शद्धानन जी कहते हैं कि ऐसे स्वाध्याय को करने में कभी आलस मत करो यह हमें प्रमाज से बचाता है जिस आचारे ने तुम्हारी इतने दिनों तक रक्षा की उसके प्रति तुम्हारा जो कर्तव है उसरे अपने रधे से पूचो वास्तों में आचार्य पग पग पर आपकी या शिश्य की रक्षा करने का काम करता है और ऐसी रक्षा से हमारा जीवन बहुत सुन्दर बन जाता है और ये तो बात जाहिर है कि कभीर जाजी ने आनेक शह गुरू की अनेक प्रकार से प्रशंसा की है गुरू के कारण ही उनको गोविंद के दर्शन हो पाए गुरू के कारण ही उनको परमतत्व की प्राप्ति भी हुई तो ऐसे आचारे शिश्यों की बराबर जीवन भर रक्षा करते रहते हैं यहा कुल तुम्हारा आचारे है स्वामी शद्धानन जी कहते हैं कि मैं यह नहीं जानता कि तुम इसे क्या दक्षिना देना चाहते हो मैं तुमसे केवल एक ही दक्षिना मांगता हूँ मैं चाहता हूँ तुम्हारे से ऐसा कोई काम ना हो जिससे तुम्हें अपनी आत्मा और परमात्मा के सामने लज्जित होना पड़े हम अपने कामों को इतना साफ सुतरा रखें इतने स्वच्छ रखें अपने मन को अपने अंतर करण को और अपनी बुद्धी को जिससे की हमें जब भी किसी के सामने खड़ा होना पड़े तो हम अपने आप में लज्जित न हूँ अब यहां शब्द है लज्जा और इसके समानांतर दूसरा शब्द है गलानी जब हमारे गुप्त कर्म किसी अन्य के सामने प्रकट हो जाते हैं तो हम खुद को लज्जित अनुभो करते हैं और गलानी का तात्पर होता है जब हम अपने ही कामों को देख करके पश्चाता जताते हैं तो वहां गलानी का भाव उपजता है आगे कहते हैं स्वामी शद्धानन जी तुम में से अब कई ग्रहस्त जीवन में प्रवेश करेंगे अब यहाँ एक बात ध्यान में रखने की है उन्होंने सब के लिए नहीं का कि सभी लोग ग्रहस्त जीवन में प्रवेश करेंगे यह भारती संस्क्रती की बहुत महतपून देन है कि हमारे यहां ब्रह्मचर्य वरत पालन करने की परंपरा हजारों वर्षों से चली आ रही है इसलिए स्वामी शद्धानंजी ने कहा है कि तुम में से अब कई ग्रहस्त जीवन में प्रवेश करेंगे उनसे मैं कहता हूँ पांच यग्य करने में कभी प्रमाद न करना अब यह पांच यग्य जीवन में बहुत महतपून है जिनको प्रत्य ग्रहस्त को करना ही है इसकी अनुमती ना तो ब्रह्मचारी को है ना वानप्रस्थी को है और ना सन्यासी को है इन पांच यग्यों की पूर्ती तो ग्रहस्त ही कर सकता है और यह ग्रहस्त हैं पहला यग्य है देव यग्य, दूसरा है पित्र यग्य, तीसरा है आचारी यग्य, चोथा है अतिथी यग्य, और पांचवा है भूत यग्य. अब यहाँ देव यग्ज से आशा है कि रोज प्रातर उटने के बाद उस परम पिता परमिश्वर का धन्यवाद देना कि तुमने हमें मनुष्य जीवन में बनाया है क्योंकि हम यह जानते हैं कि 84 लाख योनियों में भटकने के बाद ये पवित्र मनुष्य जीवन मिला है तो उस देवता के परती धन्यवाद देना दूसरा है माता-पिता के प्रती धन्यवाद उस माता-पिता के प्रती धन्यवाद जिनोंने हमें इस धर्ती पर मनिश्य के रूप में लाया है फिर तीसरा है आचारे यग्य माता-पिता ने जन्म दिया और आचारे हमें संसकार प्रदान करने का काम करते हैं समाज में विहवार करना सिखलाते हैं और साथ में उस परम तत्व की और ले जाते हैं जिसकी आकांक्षा इस मनुष्य जीवन में पूरी हो सकती है फिर अतिती यग्या आता है जब भी घर में कोई अतिती आए तो उसको बिना संतुष्ट किये ना जाने दें यहां अतिती यग्य के नाम से जाना जाता है अब पांचवा बहुत महत्पून वो है भूत यग्य मनुष्य शरीर है और मनुष्येतर प्राणी भी है मनुष्येतर प्राणीयों की आतांक्षाएं हमारे भोज़ पदार्थों पर लगी रहती है उनकी शुद्धी करने के लिए जरूरी है कि हम उन प्राणीयों के प्रती कृतगिता भाव ग्यापित करें हम यह देखते हैं कि जब कोई बड़े बुजुर्ग भोजन करने के लिए बेटते हैं तो वे अपनी थाली में परोसे हुए सभी वेंजनों में से थोड़ा थोड़ा निकाल कर अपनी थाली के बाहर रखते हैं उसका आशे यह है कि जिस वेंजन को हम लोग खा रहे हैं या जिस वेंजन का हम भोग लगा रहे हैं वास्तों में उन पर बहुत सारे प्राणीयों की नजर पहले ही पड़ी है जैसे कि किसान खेत में गेहूं लगाता है उस गेहूं को कीडे मकोडे खाने आते हैं चिडियाएं खाने आती हैं लेकिन किसान उस फसल की रक्षा करने के लिए उस चिडिया को भगा देता है कीडे मकोडों को मार देता है तो इसका मतलब है कि वो गेहुं या वो अनाज अशुद्ध है उस अशुद्धी को दूर करने के लिए ये परंपरा शुरू हुई है इसके अलावा घर में बनने वाली रोती, गाय को दी जाती है, कुट्टे को दी जाती है, कूवे को दी जाती है यहां तक कि हमारे यहां तो श्राद्ध पक्ष ही चलाया जाता है जिसमें पंद्रह दिन तक हम विविन्न प्राणियों को पहला आहर प्रदान करते रहे हैं यह भूतियक के जीवन में अपनाना महत्वपून है और साथ में स्वामी शद्धानन जी कहते हैं माता पिता आचार्य और अतीथी यह तुम्हारे देवता हैं उपनिशद में आता है मातर देवो भव, पितर देवो भव, आचारे देवो भव, ये सब देवता सुरूप हैं, इनके जितनी आराद न की जाए उतना कम है भगवत गीता में भगवान करश्ण कहते हैं अर्जुन से कि यदि तुमें ज्यान प्राप्त करना है तो व्रद्धों की सेवा करो, व्रद्धों की सेवा करने से तुमें उस परमतत्व की प्राप्ती हो सकती है माता पिता की अथीती की देवता गुरू की सदेव सेवा सुशुशा करना अपना धर्म समझना चाहिए आगे सज्दानंजी कहते हैं पूराने रिशी बड़े उधार और निरा भी मानी थे ये भी बहुत बड़ी बात है कि रिशी जो की ज्ञान संपन है जिन से दुनिया के सारे पदार्थ जिने मालूम है कोई भी बात छिपी नहीं है इसके बाद भी वो कहते हैं कि हम कुछ नहीं जानते जो आत्मतत्व को जानने वाले रिशी थे वे भी कहते हैं कि उस परमपिता परमेश्वर के बारे में उन्हें जानकारी नहीं है वे इसलिए नेती नेती कहकर चुप हो जाते हैं और वे कभी अपने को पूर्ण या दोश रहित होने का दावा नहीं करते थे उनका मानना था कि केवल और केवल परमपिता परमेश्वर ही गुणवान है जिसमें कोई दोश नहीं है बाकी जो कुछ भी जगत दिखाई देता है वे गुण और दोशों से परिपूर्ण है स्वामी शद्धानन जी कहते हैं उनीका प्रतिनिदी होकर मैं तुम्हें कहता हूं कि हमारे अच्छे गुणों का अनुसरन करो और दोशों को छोड़ दो ये भी एक बहुत महत्पूर्ण बात है जिसको जीवन में अपनाना चाहिए जैसे यहां एक किस्सा है कि हमारे देश के परम सन्यासी स्वामी विवेका नंद वे मासाहर भी करते थे और साथ में कभी चिलम इत्यादी भी ले लेते थे अब यदि कोई युवा उनके इन कारियों को देख कर माने कि मैं चिलम पी कर विवेका नंद हो जाऊं तो यहां असंबव है वास्तों में उनके गुणों का अनुकरन करने की जरूरत है उन्होंने जिस ढंक से ब्रह्मचर वरत का पालन करते हुए भारत का परचम पूरी द दोशों को छोड़ दो इस संसार की अंधियारी में किसी को अपना जोती इस्तंब बनाओ अब यहां स्वामी शद्दान जी कहते हैं कि यह संसार अंधिकार मैं है और इस अंधिरे संसार से आप तभी पार पा सकेंगे जबकि आपके पास में कोई महापुरुष रूप में जोती इस्तंब हो जोती इस्तंब का मतलब होता है लाइट हाउस पढ़ा पढ़ाया कुछ अंच तक ही काम आता है यदे किसी विद्यार्थी को यह बता दिया जाए कि आप साइकल पर इस तरह बेड़ जाएए ऐसा हेंडल पकड़िये और इस धंक से पेडल चलाएए तो व युद्ध के मैदान में सिखाई कई विद्वान इसा कहते हैं कि यदि भगवान करश्ण अरजुन को क्लासरूम में जाकर के भगवर गीता सिखाते तो कभी महाभारत नहीं हो पाता अरजुन जैसा वीर सहासी युद्धा जो अकेले ही पूरी सेना से लड़ने में सक्षम वह अपने सामने अपने बंधू बांदो अपने पितामह अपने आचारें को देख करके असर शसर छोड़ कर बेड़ जाता है यदि उसके सामने ऐसी परिस्थिती नहीं आती तो वह कपका ही पूरी की पूरी सेना को समाप्त कर देता इतना बलशाली था तब भगवान श्र और वह युद्ध के लिए प्रवत्त हुआ तो कहने का आशा यह है कि शब्द समझने के लिए होते हैं उनका विहवार तो समाज में जाकर ही सिद्ध होता है पर सच्चे पत्प्रदर्शक वेही महापुरुष होते हैं जो अपना नाम संसार में छोड़ जाते हैं स्वामी शद्धनन जी कहते हैं कि जो हजारों वर्षों से नाम हमारे बीच चले आ रहे हैं जो अवतारी महापुरुष हो गए हैं जिनको की कालात्मा ने अपनी परिक्षा पर खरा उता रहा है ऐसे महापुरुष जो हैं उनको अपना पत्प्रदर्शक बनाना चाहिए व और यदि किनारे पर लाइट हाउस नहीं है तो जहाज किनारे पर आ करके भटक जाएगा या तो चट्टान से टकरा जाएगा या तूट करके बिखर जाएगा लंगर नहीं डाल पाएगा ऐसे ही हमारा यह शरीर वास्तों में जहाज है और यह संसार सागर है यदि हमने महापुरुष को नहीं अपनाया तो हमारा यह शरीर रूपी जहाज पता नहीं किस किनारे जाकर लगेगा जिसकी कोई उम्मीद नहीं की जा सकती कि वह जीवन बचेगा इसलिए ऐसे आत्मत्यागी, सत्यवादी और पक्षपात रहित महापुरुषों को चाहे वे जीवित हो अपना पत्रदर्शक बनाओ तीन बाते इसमें हैं आत्मत्यागी, सत्यवादी और पक्षपात रहित जब किसी सादू से पूछते हैं कि आप जूट जानते हैं तो सादू कहता है कि मैं सत्य के अलावा कोई आचरण ही नहीं करता आत्मत्यागी जिसने सब कुछ छोड़ द नहीं है वहा केवल समाज के लिए जी रहा है जिसकी ऐसी आकांग्शा रहे जाए वहा आत्मत्यागी और पक्षपात रहित यह बहुत आध्यात्मिक तत्व है पक्षपात रहित होना अपने आप में बहुत मुश्किल है लेकिन यह जमाने की चुनोती के रूप में भी है को अपनाने का काम करना चाहिए आगे वे कहते हैं कि यह संसार तो लेना जानता है लेकिन अपनी बुद्धी और विध्या में से कुछ दे सको तो अवश्च देना चाहिए जो तुमारे पास है उसे उदारता से फेलाओ हाथ खुला रखो मुठी को बंद ना होने दो आगे वे आवान करते वे कहते हैं कि जिस भूमी की मिट्टी से तुमारी देव बनी है जिसकी गंगा का तुमने निर्मल जल पिया है और जिसके गोरों के सामने संसार का कोई देश ठहर नहीं सकता उस पवित्र भारत भूमी में रहते हुए तुम उसके यश्च को उजवल करोगे यहां मुझे पूरी आशा है यहां पर संस्कृत का एक वाक के कहना चाहेंगे उसमें लिखा है कि दुरलभे भारत जन्म तत्र मानुशम दुरलभं रिशी कहता है कि भारत में जन्म मिलना ही दुरलभ है और उस पर से मनुष्य जन्म मिलना तो और ही दुरलभ है वे कहते हैं कि इसके गोरों के सामने कोई देश नहीं ठेर सका इसको बहुत समझने की ज़रूरत है कि भारत देश अतिप्राचीन देश है जब दुनिया में कहीं पर भी ग्यान का प्रकाश नहीं था तब भारत देश के ग्यान का सूर्य पूरी तेजस्विता के साथ चमक रहा थ यहां कई प्रकार की विद्याओं का विकास हुआ, उसमें सबसे महत्पून विद्या ब्रह्म विद्या थी, उसके बाद हम लोगों ने क्रशी विद्या का विकास किया, गोव विद्या का विकास किया, उर्जा विद्या का विकास किया, बधु विद्या का विकास किया, वाय विविन भाशाओं में, विविन भूशा में, विविन परकारं के खान पान में बसा हुआ ये देश लोगों को बरबस ही अपनी और आकरशित करता है, इस विशेशता को ध्यान में रखते हुए हमें भारत भूमी पर गर्व करना चाहिए और इसके यश को हमेशा उजवल बन लोक ने की है, संस्कृत का फिर एक श्लोक है, जायते जन्मनहाशुद्रह, संस्कारात दुज उच्चते, जन्म से हम सभी शूद्र होते हैं, जब हम नौजाश शिशु होते हैं, हमें नहीं मालूम रहता कि हम कहां पढ़े हुए हैं, हम गंदगी में हैं, या मक्मल में लपे शद्धनन जी कहते हैं कि यह संक्षेप में उन वाक्यों का साराश सुना दिया जो हजारों वर्षों से इस पवित्र भूमी में गूंजते रहे हैं इन्हें गुरु मंत्र समझो और अपना पत्परदर्शक बनाओ इसके अलावा स्वामी शद्धनन जी कहते हैं कि आपका और विद्यार्थियों का बहुत समय तक समझ रहा गुरु दक्षिना के रूप में मैं कुछ नहीं मांगता गुरु दक्षिना देना तुमारा धर्म है मांगना मेरा धर्म नहीं यहाँ इसलिए महत्पूर्ण है कि कभ ही भी गुरुओं ने दक्षिना के रूप में रुपे पैसे इत्यादी की मांग नहीं की यदि शिष्य ने ग्यान हासिल किया है और शिष्य ने गुरु को एदी एक नारियल भी चड़ा दिया तो वही उसके लिए गुरु दक्षिना हो जाती थी शद्धनन जी यह भी कहत कि तुम्हारे राजनितिक सामाजिक या मानसिक विचार क्या क्या है मैं केवल तुमसे यह पूछता हूं कि तुम्हारे सब काम सत्य पर आश्रित होना चाहिए स्मरन रखो यह संसार सत्य पर आश्रित है कई बार हम लोगों को लगता है कि असत्य वाचरन करने वाला विक्त समाज में सुखी है समरद है उसके पास वो सारी भोतिक सुख सुविदाएं हैं जिसको वहाँ असत्य के बल पर अरजित करता है लेकिन यह ध्यान में रखो कि वहाँ टिकने वाला नहीं है सत्य के आधार से ही असत्य टिका हुआ है जब इस बात का ध्यान आ जाता है तब हम ज स्वामी शद्धानजी ने उन्यस सो चोधा में ये बात कही थी तब इस बात का बराबर प्रेत्न किया जा रहा था कि राजनीती में सत्य को दाखिल कराना चाहिए इसके लिए हमारे सुतनता सेनानियों ने खास करके महत्मा गांधी ने सत्य की स्थापना करने के बहुतेरे प्रेयास किये लेकिन राज और नीती ये दोनों विपरीत छोर पर खड़े हुए हैं राज रहेगा तो नीती जाती है और नीती आती है तो राज चला जाता है इसलि आगे वे कहते हैं कि यदि सत्य तुम्हारे जीवन का अवलंबन है तो मुझे ना तो कोई चिंता है और ना कुछ मांगना है यहां आकर के स्वामी शद्धानंजी ने अपनी बात पूरी की है सत्य आधारे जीवन होता है तो फिर गुरू को आचारे को किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं रहती और शिश्य का जीवन पूरी अच्छाई द्रड़ता से संकल्पवान होकर सुन्दर बन जाता है ऐसा स्वामी शद्धानंजी ने सन 1914 में इस नातक विद्यार्थियों के सामने कहा था दिक्षांत भाशन में विद्यार्थी का अंतिम शिक्षा विद्या हुए को समाज में विहवार में लाना होता है स्वामी शद्धानंजी के ये जो वचन है वास्तों में इनमें जीवन का पूरा सार आ गया है उन्होंने कोई उफदेश नहीं दिया बलकि उन सच्चाईयों को विद्यार्थियों के सामने रखा जिनका जीवन भर उनको पालन करना है इस प्रकार से हम देखते हैं कि स्वामी शद्धानंजी ने जीवन भर मरने तक अपने काम को नहीं छोड़ा और संकल्पवान होकर विद्यार्थियों को शिक्षित करने का काम किया दच्वान देखते हैं विद्यार्थ और से हम दोयर्णियों को बहेंा जुड़ा जोड़ा है भी खाहा है अलता है पहल.